जय जोहार, जय छत्तीसगढ़ संगवारी हो। मैं भोली स्वागत करत हूँ आप सबके आपके अपन YouTube channel cook with Bholi में। तो आज हमन बनाने वाला है नवरात्रि स्पेशल साबूदाना के खिचड़ी। तो एकरा में हाँ दो कटोरी साबूदाना ले ले हूँ। अब एला दोबारा अच्छा से धो लेना है हमन ला। और यह साइज में थोड़ा बड़े वाला है, एक बारीक वाला भी आते तो बारीक वाला नहीं ले हूँ मैं यहाँ, मोटा दाना वाला साबूदाना हरे हा। अब एला दोबारा अच्छा से धो लेना है हमन ला। तो देखो थोड़ा सा रगड़ते हुए हमन ला धो लेना है, अगर पूरा पानी ला निथार देना है। और वापस से हमें पानी डाल देना है थोड़ा सा, ताकि अच्छा से यह डूब जाए, उतना पानी डालना है हमन ला। तो देखो जितना भी साबूदाना है वो अच्छा से डूब चुके हैं, उतना पानी डाल दे हमें एकरा। अब एला लगभग पाँच से सात मिनट पर हमन ला ढक के इसने ही छोड़ देना है। तो देखो लगभग पाँच मिनट के बाद में यहाँ एकर पानी ला पूरा निथार चुके हूँ। तो ढक्कन लगा के आप मन अच्छा से पसा दो ला, ताकि एकर जो पूरा पानी है वो अच्छा से निथर जाए। अब एकदम एमे बिल्कुल भी पानी नहीं है एकर, देख सकत हो आप मन ह। ऊपर वाला हिस्सा है ना वो बस थोड़ा से भीगे है अभी, बहुत ज़्यादा अंदर तक नहीं भीगे है। अब एला वापस से ढक्कन लगा के हमन तीन चार घंटा भर इसने छोड़ देबो, ताकि यह अच्छा से फूल जाही, भीग जाही अच्छा से। तो चलो हमार साबूदाना अच्छा से भीग चुके हैं। चार से पाँच घंटा हो गए मोला एला भीगे हुए छोड़े। अब एकदम अच्छा से देखो हाथ से हमन ऐसे मसला था ना, तो एकदम मसला जाते है, अच्छा से भीग चुके हैं हमारे साबूदाना हा। और बहुत ज़्यादा गीला नहीं हो है, हा एकदम खिले खिले अलग अलग है साबूदाना भी। तब चलो एला बना के आगे के तैयारी करथन। तो एकरा मैं तीन उबले हुए आलू ले ले हूँ और एला इसने बड़े बड़े पीस में कटिंग करके रख चुके हूँ। एला हाथ से मसल के भी ले सकत हो आप मन आलू ला। एकर अच्छा है हरी मिर्च है, तो एला आप मन अपन स्वाद के अनुसार कम या ज़्यादा कर सकत हो। थोड़ा सा मीठा नीम के पत्ती है, दो मीडियम साइज के टमाटर है एकरा, यहुला हमन ला बारीक काट के लेना है टमाटर ला। एकरा एक कप फल्ली दाना है, ओकर में हाँ छिलका निकाल चुके हो, तो थोड़ा से आप मन भूंज लो कढ़ाई में, ओकर बाद एकर छिलका आसानी से अलग हो जाथे। अब एला मैं दरदरा एकर पाउडर बना ले हूँ। तो चलो अब सब चीज़ ला साइड में रखथन। अब एकरा कढ़ाई में मैं हाँ चार छोटे चम्मच तेल डाल दे हूँ। जैसने तेल अच्छा से गर्म हो जाही, एमे हमन एक चम्मच भर के जीरा डाल देबो। जीरा अच्छा से फूट जाही, ओकर बाद हमन एमे हरी मिर्च और मीठा नीम डाल देबो। अब मीठा नीम और हरी मिर्च जैसे अच्छा से भून जाही, ओकर बाद हमन ला एमे टमाटर डाल देना है और तीन से चार मिनट बाद एला ढक के छोड़ देना है, ताकि टमाटर अच्छा से सॉफ्ट हो जाए। आंच ला हमन ला एकदम कम कर देना है कर। तो देखो टमाटर हमारा अच्छा से सॉफ्ट हो गए हैं, पक चुके हैं टमाटर हा। यही में हमन आलू डाल देबो। तो तीन से चार मिनट बाद हमन ला आलू ला भी अच्छा से भून लेना है। तो तीन से चार मिनट भूने के बाद में हमारा आलू अच्छा से सॉफ्ट हो गए हैं और भून भी चुके हैं, तल चुके हैं अच्छा से।
तब ही करा जे फली दाना हमन पीस के रखे हन ओला डाल देबो। साबूदाना भी यही में डाल देना है हमन ला। अच्छा से ला हमन मिक्स कर लेबो। अब एकरा स्वाद अनुसार आप मन ह जो भी नमक खाथो, सेंधा या काला नमक, ओला डाल देना है मेरा। अब बारीक कटे हुए हरी धनिया के पत्ती डाल देबो। अब सब चीज़ ला वापस से दो मिनट के लिए हमन ला भून लेना है मिक्स करते हुए। तो देखो अब गैस ला हमन बंद कर देबो। अब ऊपर से मैं नींबू के रस डाल देबो। तो आधा नींबू के रस डाला तो मैं है करा। वापस से एक बार मिक्स कर लेना है और गर्मा गर्म आप मन है ला सर्व करो। तो बहुत टेस्टी बने संगवारी हो, आप मन एक बार ज़रूर ट्राई करके देखो, आप मन ला भी यह बहुत ज़्यादा पसंद आई। तो उम्मीद करत हूँ आप सब ला आज के recipe पसंद आए होही। अगर वीडियो पसंद आए होही तो वीडियो ला लाइक करो और अगर आप मन चैनल में नवा हो तो चैनल सब्सक्राइब करे बर झन भूलाहू। तो मिलथन अगले वीडियो में, तब तक बर अपन अपन ध्यान रखो, स्वस्थ रहो और मस्त रहो।